हेलो बच्चों, आज हम first year math set theory जिसके बारे में पहले से बात कर रहे थे, उसकी पहली एक्सरसाइज हमने ख़त्म कराई थी NCERT की। उसमें सेट क्या होता है उसका पूरा कंसेप्ट आपको बताया था। इस एक्सरसाइज को लगाने के पहले थोड़ा सा उसको देख लीजिएगा, उसका मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उसको देख लीजिएगा, ठीक है। और मुझे पूरी पूरी आशा ही है, जैसे विश्वास भी है, वो समझ में आ जाएगा पूरा, ठीक है। आज हम बात करने जाते हैं टाइप्स ऑफ सेट की। टाइप्स ऑफ सेट, तो राइटिंग गड़बड़ है, बार बार कहते हैं, मतलब समुच्चय के प्रकार। जरा हिंदी वर्ड यूज़ करेंगे क्योंकि भाई हिंदी मीडियम के बच्चे भी कभी कभी मैथ्स देखते हैं, कभी कभी नहीं देखते, अक्सर देखते हैं, तो उनको थोड़ा सा एक शिकायत रहती है कि इंग्लिश में ही बताया जाता है, इंग्लिश वालों को क्या ज़्यादा वो रहता है, इसलिए हिंदी हम यूज़ करें थोड़ी बहुत। देखो समुच्चय के प्रकार में कितने प्रकार के सेट होते हैं। सेट में क्या बताया गया था कि भाई वस्तुओं का जो एक सुपरिभाषित समूह होता है, the well defined collection of object set कहलाता है। कितने प्रकार से होते हैं? सबसे पहला जो सेट है वो कहलाता है आपका एम्प्टी सेट। एम्प्टी सेट नाम से लग रहा है खाली, या दूसरा इसका नाम है null set, इसको हम कहते हैं null set, या एक लैटिन नाम है वॉइड सेट, यानी इसको हिंदी में कहा जाता है रिक्त समुच्चय। रिक्त समुच्चय नाम से लग रहा है कि कोई ऐसा सेट जिसमें कोई एलिमेंट ना हो, या कोई ऐसी बात कह दी जाए जो संभव ना हो, set which does not have any element, कोई एलिमेंट ना हो। उसको लिखते कैसे हैं हम? इसको हम ऐसे जीरो बनाते हैं, एक ऐसे इसको फाड़ देते हैं, इसको फाई कहा जाता है, इसको कहते हैं फाई, हिंदी में फाई कहते हैं, चिंता मत करिए। या आप इसको ऐसा करिए कि एक कर्ली ब्रैकेट बना दीजिए और इसके अंदर कुछ मत लिखिए, इसके अंदर फाई ना बना देना। अगर इसके अंदर फाई बना दिया तो फाई सेट नहीं है, ये इसका एलिमेंट है, ये इसका अवयव है, इसलिए आप इसके अंदर फाई ना बनाइएगा, ध्यान रखिएगा। तो ये null set होता है, इसको फाई कहते हैं, लैटिन भाषा में इसको ओई कहते हैं, लेकिन फिलहाल इसको फाई पढ़ा जाता है, ठीक है। जब किसी को आप नहीं जानते ओई ओई ऐसा बोलते हैं ना, तो वैसे होगा है कुछ है ही नहीं, जानते नहीं उनको। तो ये फाई होता है null set, जिसमें कोई एलिमेंट ना हो। जैसे मैं एक एग्जाम्पल लेता हूं, मैं आपसे कहूं कि x such that x belongs to natural number, x जो है नेचुरल नंबर को बिलोंग करता है, प्राकृतिक संख्याओं को। और नंबर कैसा है, x is, यहां लिखते हैं x is greater than 5 and less than 2। अब बताओ 5 से बड़ा और 2 से छोटा कौन सा ऐसा नंबर है आपके पास हिसाब से प्राकृतिक संख्या? प्राकृतिक बोलो तो रियल भी नहीं हो सकता है। तो कोई ऐसी बात कह दी जाए जो संभव ना हो। मैं आपसे कहूं ए से पहले कौन सा इंग्लिश अल्फाबेट आता है, तो आप कहेंगे सब जेड आता है, नहीं चलेगा, नहीं आता, कोई नहीं आता। अब आप कहेंगे आता कैसे नहीं है, मैं यहां बनाऊंगा ए बी सी और बढ़ते बढ़ते यहां जेड लिखूंगा तो ए के पहले जेड आएगा। वो भाई महाभारत में वो वहां पर जब कंस को समझाया था उन्होंने ना, वो नारद ने, तो शायद याद होगा तुमको, जो देवकी के 8 पुत्र को समझाया था, तो वहां पर पहला 8 हो रहा था, 8वां पहला हो रहा था, वो कंफ्यूजन था, वो यहाँ कंफ्यूजन नहीं है। तो कोई ऐसी बात कह दी जाए जो संभव ना हो, उसको एम्प्टी सेट कहते हैं। तो ये पहला सेट हो गया एम्प्टी सेट। दूसरा है आपका फाइनाइट एंड इनफाइनाइट सेट, वो एक में लिखिएगा फाइनाइट एंड इनफाइनाइट सेट। दूसरा है आपका फाइनाइट एंड इनफाइनाइट सेट, जिसमें फाइनाइट नंबर ऑफ एलिमेंट हो, मतलब जिसमें नंबर ऑफ एलिमेंट फाइनाइट हो, यानी कि एक परिमित कहा जाए। अगर हिंदी में हम कहें क्या है, तो ये परिमित है और ये अपरिमित है। ये तो जो फाइनाइट एंड इनफाइनाइट है ये हिंदी वर्ड में भी ऐसे लोग यूज करते हैं। तो परिमित और अपरिमित, जिसमें फाइनाइट नंबर ऑफ एलिमेंट हो, जिन्हें गिन सकते हैं आप। अब वो अलग बार number of hairs in my head you can count, लेकिन हम कहे इसको एग्जाम्पल दें तो जैसे एक एग्जाम्पल हम दें कि x such that x is a number of days in January, तो गिन सकते हैं आप। Number of month in a year आप गिन सकते हैं। जनवरी 21, जनवरी लिख दें, जनवरी में 31 डेज होते हैं, हम जानते हैं, ठीक है। तो जिन्हें गिना जा सकता है, ठीक है। Number of student in your class, आपके क्लास में छात्र कितने हैं हम जानते हैं। नेचुरल नंबर्स, अगर मैं कहूं x such that x is a natural number, प्राकृतिक संख्याएं हैं, नहीं गिन सकते आप। आप कहेंगे गिन सकते हैं, गिनते रहो। आप कहेंगे 2 लाख, 2 लाख 1, आप कहेंगे ठीक 50 लाख, 50 लाख 1, जहां भी आप एंड करोगे वहां से एक नई नई संख्या बनना शुरू हो जाएगी। तो जिनको आप गिन सकते हैं वो फाइनाइट, जिन्हें आप नहीं गिन सकते वो इनफाइनाइट, वो देख करके मालूम हो जाएगा। तीसरा होता है equalSet, ये दो दो हो गए। तीसरा होता है equalSet, नाम से लग रहा है, जिसमें नंबर ऑफ एलिमेंट एक जैसे हो, नंबर ना बोलिए, एलिमेंट एक जैसे हो। तो अगला है आपका equalSet.
equal set, सम समुच्चय, सम समुच्चय जिसमें नंबर एलिमेंट सेम हो, नंबर ना बोलिए आप, मैं नंबर बोल रहा हूं, एलिमेंट सेम हो। जैसे मैं कहूं सेम मतलब सेम, डिट्टो सेम। मैंने कहा A is equal to 1 2 3, आपने कहा B is equal to 3 3 2 1 1, बोले लो अब तो सेम नहीं है। लेकिन सेट जब हमने बताया था, हमने क्या कहा था कि एलिमेंट आगे पीछे हो सकते हैं, रिपीट हो सकते हैं, लेकिन वो एलिमेंट एक ही कहलाएगा। आप चाहे 3 को 2 बार लिखो, चाहे एक बार लिखो, चाहे बाद में लिखो, चाहे पहले लिखो, कोई फर्क नहीं पड़ता। तो यहां पर A is equal to B होगा। हमने क्या कहा, एलिमेंट सेम है, एक जैसे अवयव है, एक जैसे एलिमेंट है, ठीक है। तीसरा है इक्विवेलेंट सेट। अगला जो सेट है equivalent set. Equivalent set, equivalent set में नंबर ऑफ एलिमेंट इक्वल होते हैं, मतलब number of A is equal to number of B। मतलब एग्जाम्पल के तौर पर अगर मैंने कहा A is equal to 1 2 3 4 5, तो इसमें 5 एलिमेंट है, और आपने कहा एक सेट B है A E I O U, पहचाना होगा ये इंग्लिश अल्फाबेट के वॉवेल्स हैं, तो आप दोनों इक्वल तो नहीं है, लेकिन नंबर ऑफ A जो एलिमेंट है वो नंबर ऑफ B same है, इसलिए दोनों को इक्विवेलेंट सेट कहा जाएगा। तो ये finite, infinite, null set, equal set, equivalent set, ये बहुत छोटी छोटी बातें हैं। अब हम एक्सरसाइज के बारे में बात करने जा रहे हैं। बुक खोल के रख लीजिए, क्वेश्चंस मैं नोट नहीं करूंगा। NCERT book सबके पास होगी, नहीं होगी तो आप नेट से डाउनलोड कर लीजिएगा, क्वेश्चंस होंगे उसमें, ठीक है। अब देखिए पहला क्वेश्चन हम बात करने जा रहे हैं। पहला क्वेश्चन इसमें कहा कि which of the following are examples of null set. Null set के कौन कौन से एग्जाम्पल हैं, रिक्त समुच्चय से कौन कौन से एग्जाम्पल हैं। मैं पहले एग्जाम्पल लिखता हूं, हिंदी वाली बुक में भी बिल्कुल सेम डिटो क्वेश्चंस वैसे ही हैं, ठीक है। सेट ऑफ, मैं हिंदी में लिख नहीं रहा हूं, समझ में आपको आ जाएगा, इतनी हिंदी आती है, जो इंटर मैथमेटिक्स पढ़ रहा है उसको इतनी इंग्लिश आती है, इसलिए मैं मान के चला हूं इतनी आती है। सेट ऑफ ऑड, ऑड माने विषम होता है, नेचुरल नंबर्स को हम NOS लिखते हैं, डिविजिबल बाई 2, पहले मैं लिख देता हूं डिविजिबल बाई 2। दूसरा है, अब बताइए ऑड का मतलब ये जो डिवाइड ना हो, और ये कह रहे हैं कि वो नंबर बताओ जो डिवाइड हो रहा है। अब आप सोच रहे हैं कौन सा डिवाइड बता देता हूं, 5 बता देता हूं, अच्छा 100 to 1 बता देता हूं, अरे कोई नंबर डिवाइड नहीं होगा, तो ये आपका null set हो जाएगा, क्योंकि कोई ऐसा नंबर होता ही नहीं है जो डिवाइड हो। दूसरा हो गया set of even prime number, even prime number, देखिए इवन का मतलब सम और प्राइम मतलब अभाज्य। अब सम अभाज्य, हमने प्राइम नंबर पढ़ा है जो दो अलग अलग नंबर से डिवाइड हो, एक तो अपने आप से डिवाइड हो और एक वो 1 से डिवाइड हो जाए। अब चाहे 3 है अपने आप से डिवाइड होता है, 1 से डिवाइड होता है, लेकिन 2 एक ऐसा नंबर है जो इवन भी है, एक सिंगल नंबर है। 2 जो है वो इवन भी है और अपने आप से केवल डिवाइड होता है, इसलिए ये null set नहीं है। Not null set लिख दो, not null set, not null, ये नल नहीं है। नल ना लिखना कि सेट भी बना देना, वरना लोग समझेंगे हैंडपंप बता रहे हैं। तीसरा एग्जाम्पल क्या बता रहा है? तीसरा कह रहा है कि x such that x belongs to natural number, प्राकृतिक संख्या है, and x is less than 5, 5 से छोटा है और 7 से बड़ा है। अरे कोई नंबर नहीं होता है, तो ये null set हो गया। भाई कोई ऐसा नंबर आपको मालूम है कि वो 5 से छोटा हो, यानी 1 2 3 4, और 7 से बड़ा हो 8 9 10 आगे, तो कोई ऐसा नंबर नहीं जो दोनों हो, दोनों होना चाहिए। अब आप कहेंगे होते तो हैं, दोनों को दोनों हो, 5 से छोटा भी हो 7 से बड़ा भी हो, नहीं होता है ना। चौथा part, y such that y is a point common to any two parallel lines। देखो पैरेलल लाइंस होती हैं ये, और पैरेलल का मतलब ये होता है कि जो कहीं कट ना करें, जो जब समांतर रेखाएं आप पढ़ी होंगी आपने, जब वो कट ही नहीं करेंगी तो वो कोई कॉमन पॉइंट नहीं हो सकता है, तो कैसा होगा, null set. तो ये पहला क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, ठीक है। बुक सामने रखिएगा, हर क्वेश्चन को नोट करना संभव है, वैसे संभव नहीं हम नहीं कहेंगे। अब बात करते हैं सेकेंड क्वेश्चन की, ठीक है। पहला समझ में आ गया होगा, जरा पढ़ें ध्यान से। सेकेंड क्वेश्चन क्या कह रहा है? <clears throat> सेकेंड क्वेश्चन कह रहा है कि भाई which of the following are finite और इनफाइनाइट। सेकेंड में आपको फाइनाइट और इनफाइनाइट बताना है। सेकेंड में आपको बताना है कि फाइनाइट है नहीं और इनफाइनाइट है, परिमित है अपरिमित है। पहला पार्ट देखिए, पहला कह रहा है कि set of month of the year, भाई मंथ मालूम है 12 होते हैं, तो ये तो फाइनाइट हो गया पहला। दूसरा पार्ट क्या कह रहे हैं आपसे, दूसरा कह रहे हैं कि 1 2 3 1 2 3 टिक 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 टिक, जिंदगी भर लिखते रहो, टिक टिक टिक, 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12, नहीं पकड़ पाओगे। ये इनफाइनाइट हो गया क्योंकि नंबर ये नेचुरल नंबर है, बहुत सारे नंबर हो सकते हैं। तीसरा पार्ट क्या कह रहे हैं कि 1 2 3 अप टू 99 100, ये कर्ली ब्रैकेट ही बनेगा, ये तो फाइनाइट है क्योंकि 1 से लेकर के 100 तक लिखना है, ये तो 100% फाइनाइट है। अगला कह रहा है कि set of positive integer number greater than 100, fourth part है, 100 से बड़ा पॉजिटिव इंटीजर बोले तो नेचुरल नंबर 101, 102, 103 लिखते जाओ, तो ये भी इनफाइनाइट हो गया, अपरिमित।
चौथा कह रहा है कि set of prime numbers less than 99। अब देखो 99 से प्राइम नंबर आप जानते हैं जो अपने आप से डिवाइड होते हैं, नंबर केवल अपने आप से होते हैं या वन से होते हैं। 2 हो गया, 3 हो गया, 5 हो गया, 7 हो गया, 11 हो गया, 13 हो गया, 17 हो गया, लिखते जाओ। और कह रहे 99 से छोटे होने चाहिए तो फाइनाइट हो जाएंगे। अगर हमसे कहते कि भाई 99 से बड़े होंगे तब तो नंबर अरबों में होते, बहुत सारे नंबर होंगे जो अपने आप से केवल डिवाइड होते हैं, इसलिए वो नहीं चेक कर सकते। फिलहाल ये सेकेंड क्वेश्चन हो गया, <clears throat> लिख दीजिए। थर्ड क्वेश्चन देखिए, थर्ड क्वेश्चन कह रहा है, फिर वही है फाइनाइट इनफाइनाइट ही बताना है आपको। तो जरा थर्ड के पार्ट देखिए, ये एक्सरसाइज जो हम बात कर रहे हैं वो 1.2 है। पहली एक्सरसाइज हम ऑलरेडी बता चुके हैं, उसको डिस्क्रिप्शन में देख करके चेक कर लीजिएगा। फाइनाइट एंड इनफाइनाइट बताना है इसमें, फाइनाइट एंड इनफाइनाइट का पहला पार्ट देखिए। Set of lines which are parallel to x axis. देखो ये एक्स एक्सिस होता है, ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है। अब एक्स के पैरेलल कोई भी लाइन खींचते जाओ, टिक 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 टिक, कितनी खींचोगे भाई? अरबों खींच दीजिए। बोले नहीं जितना पेज है उतना खींचेंगे, अरे भी पेज जोड़ दीजिए, तो ये कितने भी हो सकती हैं, यानी ये इनफाइनाइट होगा। <clears throat> Second part देखिए, कहते हैं कि set of letters in the English alphabet कितने होते हैं? बोले 26 होते हैं। बोले फिर हम दोबारा गिनेंगे, अरे 10 बार गिनो रहेंगे तो 26 ना, तो नंबर ऑफ लेटर्स 26 होते हैं, इसलिए वो फाइनाइट पक्का है। थर्ड पार्ट क्या कह रहा है? थर्ड कह रहा है कि the set of numbers which are multiple of 5, 5 का मल्टीपल, 5 के गुणज, 5 एकम 5, 5 दूनी 10, 15, 20, 25, 5 से जो डिवाइड कर मल्टीप्लाई करते जाओ अरबों हो जाएंगे, तो ये इनफाइनाइट हो जाएंगे। फोर्थ पार्ट क्या कह रहा है आपसे? Set of animals living in earth. देखो अर्थ के ऊपर कितने एनिमल इस समय है वो है फाइनाइट, आप गिन ना पाओ अलग की बात है, वो अरब हो सकते हैं, 10 अरब हो सकते हैं, लेकिन है फाइनाइट, तो उसे इनफाइनाइट नहीं कह सकते हैं, वो फाइनाइट हो सकते हैं, आप गिन ना पाओ एक अलग बात है, ठीक है। Set of circles passing through origin, origin से पास होने वाले सर्किल, देखिए ये होता है ओरिजिन जिसको कि मूल बिंदु कहते हैं। अब आप एक सर्किल बनाओ, दो सर्किल बनाओ, तीन सर्किल बनाओ, हजारों सर्किल बना सकते हैं जो ओरिजिन से पास होंगे, इसलिए ये इनफाइनाइट हो जाएगा। आपको एग्जाम में बनाना नहीं है, लेकिन अपने आप से क्रॉस क्वेश्चन पूछनी है कि भाई ये फाइनाइट है या इनफाइनाइट है, थोड़ा दिमाग लगाना पड़ेगा, बहुत जल्दबाजी में आंसर नहीं देखेंगे। ये है क्वेश्चन नंबर 3। आते हैं फोर्थ क्वेश्चन पे।
इसके बाद जो एक्सरसाइज आएगी, अब धीरे धीरे set theory में थोड़ी टेक्नोलॉजी चेंज होगी, इसलिए थोड़ा सावधानी से पढ़िएगा। Set theory is a part of modern algebra in the mathematics. तो थोड़ा सा टेक्निकल है, बड़े क्लासेस में और टेक्निकल मिलेगी, इसलिए सावधानी से पढ़िएगा। अब कह रहे हैं कि स्टेट वेदर ए, दो सेट है, वो ए इक्वल टू बी है या नहीं बताना है, बताना है कि A is equal to B है या नहीं है। अभी हमने क्या कहा था कि दो सेट इक्वल होंगे, इक्वलेंट की बात नहीं कर रहे हैं, जब दोनों में एक जैसे एलिमेंट हो, जरा सा भी डिटो चेंज नहीं होना चाहिए। अब जरा देखिए पहला पार्ट, ए लिख रहा हूं मैं, A B C D tumble down D the cat, A B C tumble down D the cat in the cupboard and can't see me. जानते हो पोएम एक लिखी हुई है, नहीं मालूम, मुझे याद है छोटे क्लास में थी, हमने पढ़ी नहीं थी, है, बच्चों ने पढ़ी थी तो हमने सुनी थी। यह है D C B A. अभी हमने क्या कहा, order of the element can change but number of element is the same, same number of element and same numbers. तो A is equal to B यहां पर है। सेकेंड पार्ट क्या कह रहा है, सेकेंड में एक सेट दे रहा है 4 8 12 16 और दूसरा सेट दे रहा है 8 4 16, लेकिन घुस गया है 3, गड़बड़ कर दिया। तो ये आप कहेंगे इक्वल नहीं है, कहेंगे थोड़ा ही तो अंतर है, थोड़ी होता है, थोड़ा ही तो अंतर है। जैसे आपने कहा खाना कहाँ से खाते हैं, बोले नाक से खाते हैं, बोले नाक से खाते हैं, बोले थोड़ा नीचे से खाते हैं, वो थोड़े तो अंतर है। तो ऐसा नहीं होता है, नहीं इक्वल मतलब नहीं इक्वल है। थर्ड पार्ट क्या कह रहा है, थर्ड पार्ट में उन्होंने कहा A is equal to 2 4 6 8 10। B में जरा लैंग्वेज लिखी है, x such that x is positive even integer. एक तो धनात्मक है, इवन माने सम है और इंटीजर माने संख्याएं हैं, and x less than 10, less or equal to 10। भैया 10 या 10 से छोटी जो संख्याएं जो 2 से डिवाइड होती है तो 2 4 6 8 ही होती हैं। यानी यहां पर साफ साफ दिख रहा है कि लैंग्वेज चेंज है, लेकिन कहना वो जो चाहते हैं वो दोनों सेम है। ठीक है, इसके बाद नोट कर लीजिएगा, समझ के करिएगा। देखिए टफ नहीं है, लेकिन थोड़ा सा आपको दिमाग लगाना पड़ेगा। फोर्थ पार्ट में क्या कह रहा है, फोर्थ में कह रहा है कि x such that x is a multiple of 10, multiple of 10, multiple of 10 मतलब 10 के गुणज, 10 का पहाड़ा, 10 2 जा 20, 2 जा 30, 3 जा 40, अरे नहीं मतलब जो भी है, 10 का 10 20 30 40 50 60 लिखते जाओ। और बी आपसे बोल रहा है 10, 15, 20, 25, 30। अब आप कहेंगे आधा आधा तो मिल रहा है, आधा आधा मिल रहा है तो ये 15 भी गड़बड़ नहीं कर रहा है, तो b बड़ा हो गया, यानी a is not equal to b। आप कहेंगे b बड़ा then एक लिखेंगे, ऐसा थोड़ी लिखते हैं, आपसे पूछा जा रहा है इक्वल है कि नहीं है, ठीक है। ये आपका फोर्थ क्वेश्चन है, नोट कर लीजिए इसको। फिफ्थ में आते हैं, इसमें कोविड का बड़ा प्रकोप चल रहा है, थोड़ा सावधान रहिएगा आप लोग क्योंकि बहुत दिक्कतें हैं, ठीक है। सावधानी ही आपको सबको बचा सकती है। और बस मैथ लगाते रहो, कोई दिक्कत नहीं है। फिजिक्स के वीडियो भी हमारे आ रहे हैं कुछ पड़े हुए, उन्हें आप देख सकते हैं। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, आगे जो भी आप हम इसमें डालते रहेंगे आपको कम से कम उसका नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। Are the following pair of sets are equal, give reason. कहते हैं क्या इक्वल है, क्वेश्चन वही है, चेंज कर दिया है। पहला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है। पहला पार्ट कह रहा है कि एक सेट है 2, 3 और एक सेट है b is equal to x such that x is a solution of x square plus 5x plus 6 बराबर 0। कहते हैं भाई इसका सोल्यूशन जो है वो उसका सेट बनाओ, सॉल्व करो इसको। अगर मैं x square plus 5x plus 6 के टुकड़े करता हूं तो आपको फैक्टर पड़े होंगे, एक फैक्टर होगा x plus 2, एक फैक्टर होगा x plus 3। अब ये न करा साहब फैक्टर कैसे होंगे, 6 के ऐसे टुकड़े करिए प्लस में है ना, जिनको ऐड करने पर 5 आ जाए। तो इसको हम लिखेंगे x square plus 3x plus 2x plus 6। फिर यहां से x common लोगे, एक ब्रैकेट में आएगा x plus 3, इसमें प्लस 2 कॉमन लोगे, एक ब्रैकेट में आएगा x plus 3, और फिर x plus 3 common लोगे बचेगा x plus 2। आप कहें क्यों बता रहे हो भाई, हमको तो आता है, अच्छी बात है आता है, लेकिन फिर भी मैं बता रहा हूँ क्योंकि नहीं आता होगा कहीं तो बताया नहीं, ठीक है। अब एक बार आप इसको जीरो कर दीजिए तो x की वैल्यू क्या आएगी, -2। एक बार x plus 3 को जीरो कर दीजिए, x की वैल्यू आएगी -3। तो इसका सोल्यूशन क्या निकलेगा, b क्या निकलेगा, b निकलेगा -2, -3। क्या दोनों इक्वल है, नहीं है, तो आप कहेंगे दोनों इक्वल नहीं है। अब आप कहेंगे भाई आप, उन्होंने कहा गिव रीजन, तो रीजन तो दे दिया हमने कि भाई ये हमने सॉल्व करके दिखा दिया ना, दोनों इक्वल नहीं है। इसके बाद ये पहला पार्ट है, नोट करिए। सेकेंड पार्ट देखिए क्या कह रहा है। सेकेंड पार्ट कह रहा है a is equal to, इसका फिफ्थ का सेकेंड पार्ट है, a is equal to x such that x is a letter in the word Follow, FOLLOW। कहते हैं जो फॉलो वर्ड है ना, इसके जो लेटर्स हैं उनका सेट बनाओ। तो आप कहेंगे भाई एक तो F हो गया, एक L हो गया, एक O हो गया, एक W हो गया। अब आप कहेंगे अच्छा बेटा दो L हो गए, अरे भाई रिपीट नहीं करेंगे हम, एक ही बार लिखते हैं ना। दूसरा सेट कह रहे हैं B, ये कह रहे हैं Y such that Y is the letter in the word flow, sorry wolf लिखा हुआ है, WOLF, WOLF। तो इसके लेटर्स का भी अगर सेट बनाओगे तो आपका WOLF ही तो आएगा। तो देखिए लेटर्स वही हैं, हमने क्या कहा था भाई रिपीट कर सकते हैं, ऑर्डर चेंज कर सकते हैं, तो आप कहेंगे A is equal to यहाँ पर B आ रहा है। तो ये क्वेश्चन नंबर 5 हो गया। आपको लग रहा होगा बड़ी इजी मॉडर्न एल्जेब्रा है, set theory इजी है, लेकिन धीरे धीरे जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे वैसे वैसे थोड़ा सा टेक्नोलॉजी चेंज होती जाएगी, थोड़ा टफनेस आएगी, थोड़ा इंटरेस्ट से पढ़िएगा। अब इसका एक last question but not least, least ही कहिए, बहुत ईजी है। इसे कुछ सेट दिए हुए हैं और आपसे कह रहा है कि इन सेट में दो इक्वल सेट छांटो, तो लिख लो सेट कितने दिए हुए हैं। एक ए दिया है 2 4 8 12, एक बी दिया है 1 3 2 4, ऑर्डर चेंज हो सकता है, ये मान सी दिया है 4 8 12 14, डी दिया है 3 1 4 2, ई दिया है -1 1, एफ दिया है 0 0। तो देख लीजिएगा उसमें क्या लिखा है, कुछ ये तो मेरी राइटिंग गंदी है, थोड़ा जल्दी में लिखा होगा हमने, 0 9 शायद है, देख लीजिएगा। और जी दिया है 1 -1। तो कह रहे हैं दोनों इक्वल कौन है, देख लीजिए इसमें कौन से इक्वल है। भाई ये आपका 2 4 8 12 है, कहीं और है नहीं, तो इसका काम ही खत्म हो गया। बी 1 3 2 4 है, 1 3 2 4 यहाँ पर भी है, तो बी डी के इक्वल आ गया, तो आप कहेंगे भाई बी और डी के इक्वल है। ये 4 8 12 14 कहीं नहीं दिया है, ये और ये दोनों सेम है, तो E is equal to G है। तो ये बहुत सस्ती सी एक्सरसाइज थी, बहुत छोटी सी, इसको पढ़ के एक मैथमेटिक्स से इंटरेस्ट पड़ता है। Very simple, very simple, math सिर्फ सिंपल है, लेकिन थोड़ा सा लॉजिक लगाना पड़ता है, इसलिए मैथ का नाम ही है मैथमेटिक, जो मस्तक पे टिक लगा दे, और ऐसा कर सबको नहीं करती है, लेकिन कुछ को कर देती है। ठीक है, इसको पढ़िएगा। Okay, thank you. Next in the next video.